हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम बनाएंगे ये डिज़ाइन। इस डिज़ाइन से आप कुछ भी अपनी इमेजिनेशन से बना सकते हैं। तो ये मैंने एक कलर का बनाया है, ये हम मल्टी कलर का भी बना सकते हैं। इस तरह से हमें बहुत सारे ब्लॉक बना लेने हैं और आगे आगे ज्वाइन करते जाना है। बहुत ही सुंदर हमारा एक डिज़ाइन बन के रेडी हो जाएगा। डिज़ाइन बनाने के लिए मैंने कपड़े की कटिंग कर ली है। एक कपड़ा हमें लाइट कलर का चाहिए और एक डार्क कलर का चाहिए। दोनों पीसेस हमारे सेम साइज के हैं। मेजरमेंट में है ये दस इंच और इस साइड से भी दस इंच है। दोनों पीसेस सेम साइज के हैं, टेन बाई टेन इंचेस के। दोनों को हमें इस तरह से रखना है बराबर करके। तो सीधी साइड हमारी ये रहेगी, इस साइड के भी सीधी साइड ये है। दोनों को बराबर करके ऐसे रख देंगे। अब यहाँ से साइड से हमें चारों ओर से सिलाई लगा देनी है। सिलाई लगने के बाद अब यहाँ से हमें ये कॉर्नर है और ये कॉर्नर, यहाँ से हमें लाइन लगा देनी है सीधी एकदम। हमारी ये लाइनें प्रॉपर आनी चाहिए। इसके बाद इस साइड से भी हमें कॉर्नर से कॉर्नर मिला के लाइन लगा देनी है। जिस तरह मार्किंग की है उसी तरह हमें कटिंग कर लेनी है। और ये पीस भी इसी तरह ऐसे कट कर लेंगे। ये हमारे चार बन गए हैं हाफ ट्रायंगल। इस तरह बनने के बाद यहाँ पर हमें प्रेस कर लेनी है। पहले इस तरह से करनी है, इसके बाद इस कपड़े को ऐसे खोलना है और यहाँ पर एकदम अच्छे से हमारी ये प्रेस होनी चाहिए, एकदम अच्छे से हमारी ये सिलाइयाँ बैठ जानी चाहिए। सारे पीसेस इसी तरह प्रेस कर लेंगे। प्रेस करने के बाद जैसे ये कॉर्नर्स हैं इनको हमें कट कर लेना है। सारे पीसेस का इसी तरह कट कर लेंगे। चार हाफ ट्रायंगल रेडी हो गए हैं बनके। अब इस पीस को हमें इस तरह से यहाँ पर लगाना है। इसके बाद ये पीस ऐसे लगेगा और ये पीस हमारा इस तरह से लगेगा। ये दोनों बाइट हमारे आमने सामने आएंगे और ये प्रिंटेड है, ये आमने सामने आएंगे। इस तरह लगने के बाद अब इनको हमें सिल देना है। जैसे ये पीस इसके साथ सिलेंगे और ये पीस इस पीस के साथ सिल देंगे। दोनों पीस सिल दिए हैं। इसके बाद हमें प्रेस करनी है। इसी तरह पहले पीस को ऐसे ही रहने देना है सिला हुआ। इसके बाद हमें ऐसे टर्न करके इस तरह से प्रेस करनी है। इसी तरह दूसरे पीस पे करेंगे। इसके बाद इन दोनों को हमें यहाँ पर सिलाई लगा देनी है। इसके बाद हमें इसी तरह इसकी प्रेस कर लेनी है इसको यहाँ पर, और इस कपड़े को इस तरह से ऐसे खोलेंगे और यहाँ से फिर से हमें प्रेस कर लेनी है। एकदम अच्छे से हमें यहाँ पर प्रेस करनी है, एकदम सारी सिलाइयाँ अच्छे से बैठ जाएं। अब देखिए ये पीस हमारा बनके रेडी हुआ है। बारह इंच यहाँ से हुआ है, ट्वेल्व इंच, और इस साइड से भी हमारा ये ट्वेल्व इंच है। ट्वेल्व बाई ट्वेल्व इंच का ये ब्लॉक बन गया है। जैसे आपका जितना भी आता है, जैसे मेरा यहाँ पर ट्वेल्व आया, आप जितना भी आता है आप यहाँ पर जैसे इसको हमें इस प्लेस को तीन भाग में डिवाइड करना है। तो जैसे हमारा बारह इंच है तो यहाँ पे चार इंच आएगा, फिर से चार इंच चार इंच आएगा। तो यहाँ से सेंटर से मैं दो इंच ले लूँगी, क्योंकि ये दो इंच होगा और ये भी दो इंच होगा, तो बाकी के हमारे एकदम बराबर आ जाएंगे। तो यहाँ से हमें इस तरह से दो इंच पे ये मार्किंग करनी है, ये भी दो इंच पे करेंगे। तो देखिए ये चार इंच हो गया, ये हमारा चार इंच है और ये भी चार इंच है। इसी तरह हमें चारों साइडों में निशान लगाने हैं। ये सेंटर है हमारा, यहाँ से भी हमें दो इंच पे निशान लगाना है और यहाँ से भी इस तरह भी लगा सकते हैं। जो यहाँ से चार इंच लेंगे, फिर चार लेंगे, फिर चार लेंगे। यहाँ से भी हमें दो दो इंच के निशान लगा लेने हैं, इस साइड में भी। तो ये सारे निशान दो दो इंच पे लग गए हैं, चारों ये कॉर्नर है हमारे यहाँ पर। इसके बाद देखिए यहाँ से हमारा जो निशान है और ये निशान है, दोनों को बराबर एकदम रख के हमें यहाँ पर ये लाइन लगानी है। ये निशान हमारे बराबर आने चाहिए, तभी हमारा डिज़ाइन अच्छे से बनेगा। अब ये दोनों निशान हैं, इनको भी हमें यहाँ पे ऐसी सीधी लाइन लगा देनी है। इसके बाद इस साइड के जो निशान है इनको भी हमें बराबर रख के यहाँ पर ऐसे मार्किंग कर लेनी है। और इस साइड में है ये निशान, ये भी हमें इसी तरह लाइन लगा देनी है। मार्किंग हमारी हो गई है, जिस तरह मार्किंग हुई है उसी तरह हमें कटिंग कर लेनी है। जैसे ये है एकदम प्रॉपर हमें यहाँ से ये पूरी मार्किंग और ये कटिंग भी अच्छे से करनी है, नहीं तो डिज़ाइन हमारा बराबर नहीं बनेगा अगर ये हमारा ये थोड़ा भी गलत हो गया। इसी तरह ये लाइनें हैं, ये भी कट कर लेंगे, ये भी इसी तरह कट करनी है। तो जो भी हमारी लाइनें लगी थी सारी कटिंग हो गई है। अब यहाँ पर देखिए हमारा पूरा डिज़ाइन चेंज होगा, सारा डिज़ाइन हमारा चेंज हो जाएगा। इस पीसेस को हमें चेंज करना है। सबसे पहले हमें ये सेंटर वाले पीसेस लेने हैं। ये देखिए इस तरह से इनको हमें इस तरह से बदल के ऐसे लगा देना है। ये भी इसी तरह बदलेंगे और ये पीस है ये भी ऐसे बदलेंगे। अब डिज़ाइन हमारा कुछ इस तरह से दिख रहा है। इसके बाद ये सेंटर का जो पीस है इसे हमें इस तरह बदल देना है। ये कॉर्नर के पीसेस रह गए हैं, इनको इस तरह से बदल देना है। ये वाइट वाली साइड इस तरफ आ जाएगी और ये हमारा इस साइड को चला जाएगा। और ये पीस है ये भी इसी तरह बदलेंगे।
अब देखिए डिज़ाइन हमारा इस तरह से बन गया है। जैसे सेंटर में हमारा एक स्टार बन गया है और ये साइडों में इस तरह से कॉर्नर्स आ गए हैं। जैसे अभी ये वाइट के साइड हमारे इस तरह से वाइट आ गए हैं और ये प्रिंट वाली साइड ऐसे बन गई है। कटिंग हो गई है, सब कुछ हो गया है। अब हमें इनको सिलना है। तो सबसे पहले हमें ये लाइन सिलनी है। जैसे ये तीनों पीस हैं, इनको इस पीस के साथ सिल देना है। ये इसके साथ सिलेंगे और ये इस तरह से सिलेंगे और ये पीसेस हैं, ये भी हमें इसी तरह से सिलने हैं। तो एक भी पीस हमारा इधर उधर नहीं होना चाहिए, जैसे पीसेस रखे हैं उसी तरह हमें सिलने हैं। सारे पीसेस सिल दिए हैं इस तरह से। अब इन पीसेस को भी हमें प्रेस कर लेनी है। अच्छी फिनिशिंग के लिए क्या हमें जब भी हम कोई सिलाई लगाते हैं उसे प्रेस करनी है। तो प्रेस करने का भी एक तरीका है, इस तरह से हमें ऐसे रखना है और फिर प्रेस करनी है। इसी तरह ये साइड है, यहाँ भी ऐसे करेंगे और फिर हमें इस तरह से अच्छे से सिलाइयाँ बिठा लेनी है। सारे पीस इसी तरह प्रेस कर लेंगे। प्रेस कर दी है। इसके बाद एक और टिप आपको मैं बताती हूँ अच्छी फिनिशिंग के लिए। अब देखिए ये थोड़ा सा कपड़ा हमारा इस तरह से थोड़ा बढ़ गया है, इसे हमें कट कर लेना है। यहाँ भी हमारा थोड़ा थोड़ा भी बढ़ा हुआ है, इसे हमें कट कर लेना है, क्योंकि जब हम दोबारा जो स्टिचिंग करेंगे तो ये कपड़ा हमारा जैसे बड़ा हुआ रह जाएगा, तो ये कॉर्नर से कॉर्नर जो हमारे हैं बराबर नहीं आते। तो इस तरह से हमें कट करके सारे पीसेस को एकदम बराबर करके फिर सिलाई करनी है। तो सारे पीसेस मैंने बराबर करके सेट कर लिए हैं। अब इनको हमें इस सेंटर वाले पीस के साथ सिलना है। ये पीस इसके साथ सिलेंगे और ये पीस एक इसके साथ सिलेंगे। सारे पीसेस ज्वाइन हो गए हैं। अब यहाँ पर ये सिलाई है, इसको हमें इस तरह से प्रेस कर लेनी है। उसके बाद हमें ये पीस इस तरह से खोलना है और फिर से यहाँ पर ऐसे प्रेस कर लेंगे। और ये साइड है, ये भी हमें इसी तरह पहले प्रेस करनी है और फिर हमें इस तरह प्रेस करनी है। ये पीस हमारा बनके रेडी हो गया है। यहाँ से कपड़ा जैसे थोड़ा थोड़ा हमारा आगे पीछे है, तो यहाँ से ये देखिए इतना इतना हमारा यहाँ से है, ये सेंटर वाला हमारा बराबर है। इन दोनों को इस तरह से यहाँ से लाइन लगा लेंगे। ये एक्स्ट्रा है हमारा इतना इतना, इसे हमें कट कर लेना है और ये भी इसी तरह कट कर लेंगे। एक साइड का मैंने कट कर दिया है, ये बाकियों का भी हमें इसी तरह स्केल रख के लाइन लगा के एक्स्ट्रा कट कर लेना है। लेकिन कट हमें किस तरह करना है, जैसे ये पीस हमारा यहाँ से हुआ है साढ़े दस इंच, तो यहाँ से भी हमारा ये साढ़े दस इंच रहना चाहिए। बाकी का जो भी एक्स्ट्रा है हम कट कर लेंगे। कटिंग कर दी है, ये पीस बन गया है। अब देखिए ये साढ़े दस इंच हुआ है, यहाँ से भी साढ़े दस इंच है। तो दोनों साइड से हमें बराबर कट करना है, ना कि एक ही साइड से। दोनों से तभी डिज़ाइन हमारा बराबर आएगा, नहीं तो डिज़ाइन अगर एक साइड से कट कर दिया तो ये छोटा हो जाएगा।
ये हमारा डिज़ाइन बन गया है। इससे हम जैसे कुशन कवर बना सकते हैं। अगर ये छोटा है तो साइड में हम इसी एक कलर की पट्टी दे देंगे तो हमारा ये बड़ा हो जाएगा। तो अगर जैसे इसका टेबल का कवर या कुछ और बनाना है तो हमें इस तरह के और पीसीस बना लेने हैं और उन्हें आगे आगे ज्वाइन करते जाना है। यहाँ पर मैंने ये मल्टी कलर का बनाया है, जैसे यहाँ पे दूसरा कलर लिया है, आप एक कलर का भी बना सकते हैं, लेकिन मल्टी कलर का हमारा बहुत ही अच्छा लगता है। तो जैसे ये दो पीस बनाए हैं, अगर जैसे आपको बेडशीट बनानी है या टेबल का कवर बनाना है तो इसी तरह के हमें बहुत सारे पीसेस कट कर लेने हैं, ये कलर की भी और ये कलर के। अगर आपको एक कलर का बनाना है तो एक के ही काटें, दो का बनाना है तो इस, ये सेम हमें पीसेस काटने होंगे। एक पीस ये लगाना है, एक ये लगाना है। जब जब दूसरी लाइन स्टार्ट होगी तो इस जो ये पीस है इसके नीचे ये पीस आएगा, तो हमारे बहुत ही सुंदर एक बेडशीट का डिज़ाइन बनता जाएगा। जैसे यहाँ पर भी हमारा अलग से एक डिज़ाइन बनता जाएगा और ये डिज़ाइन हमारा इस तरह से बनता जाएगा बेडशीट पे। फ्रेंड्स, डिज़ाइन हमारा बन गया है। फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पे मेरे पे नहीं हैं, पहली बार मेरा चैनल देख रहे हैं, तो इस तरह के मैंने बहुत सारे डिज़ाइन बनाए हुए हैं, अपने चैनल पे डाले हुए हैं बहुत सारे वीडियो अलग अलग डिज़ाइन के हैं। आप देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे विजिट कर सकते हैं। डिज़ाइन आपको कैसा लगा? डिज़ाइन अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। तो चलिए मिलते हैं अगले इसी तरह के नए वीडियो के साथ।